हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini, KR education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, railway ने inter railway transfer के रिगार्डिंग एक लेटर यहां पे जारी किया गया है। एक तरह से मेरा मानना है कि बहुत अच्छा डिसीजन जो है railway ने लिया है। और साथ ही दोस्तों, अब जो है आपका जो ट्रांसफ़र है उसमें ट्रांसपेरेंसी रहेगी, मतलब पारदर्शिता रहेगी। आप खुद देख पाओगे कि आपका जो फॉर्म वगैरह कहाँ है, क्या कुछ गाइडलाइन है, सारा कुछ जो इसके रिगार्डिंग एक लेटर यहाँ पे जारी किया गया है। और पाँच साल की जो बाध्यता थी वो एज it is है या पाँच साल की बाध्यता यहाँ पे ख़त्म कर दी गई है। और अब जो है inter railway transfer लेने में कितना समय लगेगा, इन सब चीज़ों पे मैं बात करूंगा। साथ ही जो है ट्रांसफर कितने टाइप के होते हैं उसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में बात करूंगा। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए, सबसे पहले मैं railway बोर्ड का जो लेटर जारी हुआ है छब्बीस बारह दो हज़ार तेईस, यानी कल की डेट का लेटर है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें क्या कुछ है। दोस्तों, स्क्रीन पे आप railway बोर्ड का लेटर देख पा रहे होंगे। इसको एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यहाँ पे ट्रांसफर जो है कितने टाइप के होते हैं। देखिए दोस्तों, एक होता है नेम नोटिंग, जो ट्रांसफर बोलते हैं अपने इसको, जो कि एक ही डिवीजन के अंदर स्टेशन चेंज करने का होता है। सपोज that Jaipur division के अंदर बहुत सारे स्टेशन है, किसी को यहाँ पे फुलेरा स्टेशन मिल गया, अब इसका जो घर है वो अलवर है, इसको अलवर जाना है, तो ये जो है नेम नोटिंग के माध्यम से यहाँ पे रिक्वेस्ट लगा सकता है अलवर की। जैसे वहाँ वैकेंसी बनेगी तो इसका ट्रांसफर स्टेशन इसका चेंज कर दिया जाएगा। इसमें कोई भी टाइम के बाउंडेशन नहीं है। जब आपकी पोस्टिंग हो जाएगी फुलेरा स्टेशन पर तो आप अलवर के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसको बोलते हैं नेम नोटिंग, एक ही डिवीजन के अंदर स्टेशन चेंज करने को। दूसरा जो होता है वो होता है दोस्तों inter division transfer. Inter division transfer में क्या होता है, एक ही जोन के अंदर, मैं बात करूं एनडब्ल्यूआर की, ये एनडब्ल्यूआर जोन है, इसमें चार डिवीजन है। मान लेते हैं जयपुर डिवीजन का कोई बंदा है और वो अजमेर डिवीजन में काम कर रहा है, तो अजमेर डिवीजन से वो जो है जयपुर डिवीजन में आना चाह रहा है, तो इसको बोल देते हैं अपन inter division transfer. यानी एक ही जोन के जो डिवीजन होते हैं उसमें एक डिवीजन से दूसरे डिवीजन में जाने के लिए जो transfer policy होती है उसको inter division transfer बोल देते हैं। तो inter division transfer में जो है कोई भी पाँच साल की यहाँ पे बाध्यता नहीं होती है। जब आपकी पोस्टिंग हो जाती है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ऑन रिक्वेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों एक होता है inter railway transfer, जिसकी की इसमें बात की गई है, लेटर इसी के रिगार्डिंग जारी हुआ है। Inter railway transfer में ऐसा होता है कि एक बंदा जो है एनडब्ल्यूआर में काम कर रहा है और उसको जो है एनआर में जाना है, नॉर्दर्न railway में, वो क्या railway जो जोन है वही चेंज करना चाह रहा है, तो इन इसको बोल देते हैं अपन inter railway transfer. इसमें जो है पाँच साल की बाध्यता यहाँ पे मांगी जाती है। पाँच साल की सर्विस आपकी होने के बाद में आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो क्या इस लेटर में भी पाँच साल का क्या जिक्र है या नहीं है, उसके रिगार्डिंग मैं बात करूंगा। तो ये हो गया आपका inter railway transfer. इसके बाद में दोस्तों एक जो ट्रांसफर होते हैं जो सबसे फास्ट होते हैं और वो होते हैं आपके mutual transfer हो गया एक तो, और एक हो गया आपका spouse base transfer हो गया, और एक हो गया आपका स्पेशल केस, या जो भी स्पेशल केस में बहुत सारे केस होते हैं उसमें आपके ट्रांसफर आते हैं। तो mutual transfer में बंदे के बदले बंदा, इसमें आपको जो है inter railway transfer होता है, inter division transfer हो सकता है। तो इसमें जो ये बहुत फास्ट प्रोसेस है, इसमें तीस से पैंतालीस दिन के अंदर आपका ट्रांसफर यहाँ पे हो जाता है।
स्पाउस बेस होता है, अगर आपका जो स्पाउस है, आपकी हस्बैंड या वाइफ जो कि किसी स्टेट गवर्नमेंट में या किसी सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब करते हैं, तो आप वहाँ पे ट्रांसफ़र लेना चाहते हो तो इसके भी माध्यम से आप छः महीने के अंदर आप अपना ट्रांसफ़र ले सकते हो। उसको spouse base transfer बोलते हैं। इसमें कोई भी टाउन पर टाइम की जो है बाउंडेशन नहीं होती कि आपकी इतने साल की सर्विस होनी चाहिए। इसके बाद में एक होता है स्पेशल केस, जिसमें मैं आपको बताऊंगा चार पांच जो है केस इसमें आते हैं, डिसेबिलिटी वगैरह होते हैं या फिर आपके जो आ, कोई विडो है उसको भी यहाँ पे फैसिलिटी दी जाती है, और भी कई तरह के केस है, मैं वो आपको लेटर भी दिखाऊंगा। तो ये जो है इतने टाइप के ट्रांसफर होते हैं दोस्तों। अब जो है अपन बात कर लेते हैं इस लेटर की कि ये जो है लेटर ये क्या कह रहा है, इसकी समराइज मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये जो आरबी नंबर एक सौ अड़तालीस दो हज़ार तेईस है, डेटेड छब्बीस बारह दो हज़ार तेईस का है, कल की ही डेट का लेटर है, railway बोर्ड का लेटर है। और दोस्तों नंबर इसका ये है, और सभी जो जनरल मैनेजर है, सभी जो जीएम है उनको लिखा गया है, सभी जोनल railway एंड पीयूज को। देखिए सब्जेक्ट जो है इसका timeline for inter railway own request transfer. बहुत बड़ी जो ये न्यूज़ है दोस्तों, एक तरह से बहुत अच्छी खबर है। जिन दोस्तों का कई सालों से यहाँ पे ट्रांसफर नहीं हो रहा, उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत बड़ी अच्छी good news को अपन कह सकते हैं। देखिए दोस्तों होता क्या है, inter railway transfer के अंदर पाँच साल की जो है सर्विस की बाध्यता है कि आप जो है पाँच साल की सर्विस करना ही पड़ेगा किसी पर्टिकुलर जोन में, फिर जो है आप किसी अदर जोन के लिए यहाँ पे अप्लाई फॉर्म कर सकते हो। तो देखिए उसमें होता क्या था, कई कई साल लग जाते थे। पाँच साल के बाद में आपने अप्लाई कर दिया, उसके बाद आपके फॉर्म का पता ही नहीं होता था कि फॉर्म कहाँ चल रहा है, क्या चल रहा है, कितने साल हो गए। किसी डीलिंग क्लर्क से पूछोगे तो आपके डिवीजन में गया हुआ है फॉर्म, फॉर्म कभी पूछोगे मतलब फॉर्म का कुछ पता ही नहीं लग पा रहा था कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। और कई साल यहाँ पे दस दस पंद्रह पंद्रह साल तक यहाँ पे लग जाते थे इसके inter railway transfer clear होने में। अब जो है railway ने यहाँ पे बहुत अच्छी बात लेके आए हैं कि इन्होंने जो है गाइडलाइन बना रहे हैं, यहाँ पे टाइमलाइन बना रहे हैं कि इतने टाइम के अंदर अंदर आपको ये काम करना ही होगा, मस्ट हो गया, कंपलसरी है कि इस ड्यूरिंग इस पीरियड में आपको ये काम करना ही होगा। और साथ ही दोस्तों अब जो है ऑनलाइन सारा कुछ सिस्टम रहेगा, आप अपनी फाइल देख पाओगे कि आपकी जो फाइल है किस स्टेज पे है। यहाँ पे इन्होंने जो है टाइमलाइन की चार पांच स्टेज जो है बनाई है। देखिए पांच स्टेज इन्होंने बनाई है, तो इनमें से आप अपना फॉर्म देख पाओगे कि आपका जो है सेकंड स्टेज पड़ा है या थर्ड स्टेज पड़ा है या फोर्थ स्टेज पे पड़ा हुआ है, वो फॉर्म आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए लेटर में क्या कुछ लिखा हो मैं आपको बता देता हूँ। The existing process of inter railway transfers is currently devoid of strict timeline for compliance of various stage. ये कह रहे हैं कि जो अभी वर्तमान में जो प्रोसेस चल रही है railway transfer की, जो inter railway transfer की, तो इसमें बहुत सारा टाइम यहाँ पे लग रहा है, टाइमलाइन कोई बनी हुई नहीं है। While the human resource management यानी एच आर एम एस से होने के बाद भी जो एच आर एम एस की फैसिलिटीज़ है, एच आर एम एस के ऊपर भी इस ट्रांसफर की फैसिलिटी दे दी गई है, फिर भी the absence of definite time, फिर भी जो है टाइम लिमिट नहीं होने की वजह से इसकी जो एफिशिएंसी की कमी है, इसमें ट्रांसपेरेंसी की भी जो कमी है इन द प्रोसेस इन्वॉल्व। तो ये जो चीज़ें हैं इनको दूर करने के लिए इन्होंने जो है अब ये कह रहे हैं कि हम जो नई टाइम लाइन पे लेके आ रहे हैं, recognised the need for a more streamlined and regulated approach, board have decided to adopt following biennial timeline for own request transfer. यानी जो ये जो है यहाँ पे ये जो प्रोसेस लेके आ रहे हैं नई।
इनका कहना इसमें यह है कि भाई हमने एच आर एम भी ऑनलाइन कर दिया, लेकिन फिर भी जो कोई टाइम बाउंडेशन यहाँ पे टाइम की जो है लिमिट नहीं है, उस हिसाब से बहुत सारा टाइम लग रहा है, एफिशिएंसी की कमी है, तो हम जो है ये टाइम लाइन यहाँ पे अपनाने जा रहे हैं स्ट्रिक्टली रूप से। तो देखिए पहले जो पहला पॉइंट है इसमें कह रहे हैं कि division unit to assess provisional number of staff and categories who can be spared division to make an action plan for inter railway on request transfer. देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है आपके पाँच साल की जो बाध्यता थी उसके बारे में कुछ भी नहीं बोला गया है। पाँच साल की बाध्यता आपकी एज इट इज़ रहेगी और इसमें जो है आपका जो बस जो टाइम लाइन है, जो टाइम आपका पहला कई सालों में लग रहा था, बस वो टाइम यहाँ पे कम लगेगा, ट्रांसपेरेंसी रहेगी, आप अपना फॉर्म देख पाओगे और इसमें जो है पाँच साल की जो बाध्यता है वो एज इट इज़ रहेगी। पाँच साल में की जो छूट है, यानी पाँच साल की बिना सर्विस हुए भी आप इंटर railway के लिए अप्लाई कर सकते हो, वो पाँच केस में है, वो मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा कि अगर आप उस पाँच केस में अगर आप आते हो तो आप जो है पाँच साल की बिना जो है वेट किए भी आप अपना इंटर Railway Transfer के लिए ऑन रिक्वेस्ट डाल सकते हो। तो देखिए ये भी एक अच्छी खबर है। यहाँ पे सबसे पहले क्या किया जाएगा आपका यहाँ पे टारगेट फर्स्ट साइकिल दस, यानी दो जो है डेट इसमें रखी गई है साल में कि अप्रैल से पहले जिन भी लोगों ने यहाँ पे अप्लाई करेंगे, दोस्तों फिर कह रहा हूँ अप्लाई वही कर पाएगा जिसने पाँच साल की सर्विस कंप्लीट कर ली हो। तो जिसने पाँच साल की सर्विस कंप्लीट करने के बाद में यहाँ पे अप्लाई किया है तो दस अप्रैल को सभी के फॉर्म यहाँ पे कलेक्ट किए जाएंगे कि कितने जो है ट्रैकमैन भाई है, कितने पॉइंट्समैन है, कितने स्टेशन मास्टर है, तो कैटेगरीज वाइज उनको जो है यहाँ पे डिवाइड कर लिया जाएगा। तो दस अप्रैल से पहले पहले जो आएंगे उनको दस अप्रैल को एक डेट फिक्स कर दी कि उसी डेट को उनका सारा कुछ काम किया जाएगा। इसके बाद में अगर दस अप्रैल के पहले कोई नहीं आता, दस, दस, दस अप्रैल के बाद आता है, जैसे कि कोई मई में आ रहा है, जून में आ रहा है, तो उन लोगों के लिए एक अलग डेट रखी है, उनके लिए रखी है दस अक्टूबर। तो अप्रैल से लेकर अक्टूबर के जितने भी फॉर्म होंगे उनको दस अक्टूबर को देखा जाएगा, उनको डिवाइड किया जाएगा कि कौन से लोग किस कैटेगरी में जाना चाहते हैं, कितने स्टेशन मास्टर है, कौन सा स्टाफ किस कैटेगरी का है। ये एक प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद में दोस्तों सेकंड प्रोसेस है division unit to convey consent for accommodation the staff और रिजेक्ट द रिक्वेस्ट. यहाँ पे सारे फॉर्म कलेक्ट करने के बाद में फिर जो है तीस अप्रैल ऑफ एवरी ईयर, तीस अप्रैल जो हर साल की तीस अप्रैल है और तीस अक्टूबर है जो हर साल की, उसमें ये कन्वे करेंगे कि कौन से फॉर्म जो है यहाँ पे रिजेक्ट होने वाला है। जैसे कि कोई पाँच साल की सर्विस इसकी कंप्लीट नहीं हुई है, वही फॉर्म यहाँ पे अप्लाई कर दिया है, तो किसके किन के फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट होंगे, किसके एक्सेप्ट होंगे, वो यहाँ पे दिखाएगा कि आपके जो फॉर्म रिजेक्ट हो गए या फिर जो एक्सेप्ट हो गए, ये डेट इन्होंने निश्चित कर दी है। तो एक अपने को पता रहेगा कि हाँ इस डेट को मेरे को पता लग जाएगा कि मेरे फॉर्म का क्या रहने वाला है। इसके बाद में दोस्तों तीसरे नंबर पर जो ऑप्शन है वो है final plan of division for open request transfer to be prepared by division based on decision received from division unit, case rejected by division to be accounted for by the transferring division and if necessary further go down the priority list and advise other division unit. देखिए दोस्तों इसमें होता क्या है, जैसे कि कोई एक बंदा है सपोज that S R में साउथर्न railway में है और वो एन डब्ल्यू आर में आना चाहते हैं, एन डब्ल्यू आर में उसने प्रायोरिटी डाल रखी है कि मैं जो है यहाँ पे जयपुर डिवीजन के अंदर ही आना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है मान लेते हैं कि इसने इसकी जो फाइल यहाँ पे जयपुर डिवीजन पहुँचेगी और जयपुर डिवीजन में जगह बनती नहीं है, जयपुर डिवीजन वाले रिजेक्ट कर देते हैं कि हमारे पास में अभी जो है जगह नहीं है, जब जगह होगी तब लेंगे। तो इस बंदे को यहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा कि आप जो है अजमेर डिवीजन में जा सकते हो, एन डब्ल्यू आर के जो दूसरे जोन है आप जो है लो प्रायोरिटी पे जा सकते हो। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है advise to other down the priority list and advise other division unit. आपको अदर डिवीजन या अदर यूनिट का यहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा कि आप जो है अजमेर डिवीजन में जा सकते हो, आप जो है बीकानेर डिवीजन में जा सकते हो। तो ऐसे में आपको यहाँ पे वो जो है आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। तो इस हिसाब से ये जो डेट है इनकी भी ये निश्चित रखी गई है दस टू बीस मई और एवरी ईयर दस टू बीस नवंबर एवरी ईयर। तो ये जो है दो डेट इसकी यहाँ पे रखी गई है। इसके बाद में दोस्तों next set of division where staff is to be transferred to give consent for accommodate और रिजेक्ट। तो नेक्स्ट स्टेप में जो है जो डिवीजन है जिसमें आपका ट्रांसफर होना है वहाँ से कंसेंट किया जाएगा कि आपके जो फॉर्म को एक्सेप्ट किया जाएगा या जो है रिजेक्ट किया जाएगा। इसके बाद में तो ये जो है यहाँ पे साइकिल रखा जाएगा इकतीस मई का और तीस नवंबर का, इन दो डेट का यहाँ पे रखा गया है। इकतीस मई से जो पहले जितने भी फॉर्म रहेंगे उनको इकतीस मई को और उसके बाद के रहेंगे उसको तीस नवंबर को यहाँ पे देखा जाएगा। अब दोस्तों सारी कुछ प्रक्रिया होने के बाद में बात आती है आपके स्पेयर करने की। The cycle to continue till तीस छः दो हज़ार तीस छः और तीस बारह। Request transfer stopped for three months relieving by तीस नौ फॉर फर्स्ट साइकिल और तीस तीन फॉर सेकंड साइकिल। देखिए दोस्तों यहाँ पे सारे कुछ प्रोसेस में जो है सिर्फ छः महीने का ही टाइम यहाँ पे लग रहा है। ये जो इतनी सारी कुछ प्रोसेस है इसमें सिर्फ छः महीने का आपके यहाँ पे टाइम लगने वाला है और छः महीने के अंदर अंदर आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा कि आपका जो है कितना यहाँ पे ट्रांसफर में देरी हो रही है, आपका फॉर्म को एक्सेप्ट किया गया है, आगे जगह है नहीं है। ये जरूरी नहीं है कि आपका यहाँ पे छः महीने के अंदर ट्रांसफर ही हो जाए, लेकिन जो प्रोसेस है वो छः महीने में यहाँ पे कंप्लीट हो जा रही है। और दोस्तों यहाँ पे आगे जैसे ही जगह बनेगी तो आपको तुरंत ट्रांसफर यहाँ पे हो जाएगा। पहले ऐसा होता था लोगों को कई सालों तक ही नहीं पता लगता था कि उसका फॉर्म है क्या, फॉर्म ही गुम हो जाते थे। और साथ ही जो है कई सालों तक वेट करने के बाद में जब दस दस पंद्रह पंद्रह साल की नौकरी हो जाती थी तब आता था कि आपका ट्रांसफर अब हो रहा है। तो जब लोगों के प्रमोशन वगैरह हो जाते थे वो जाना नहीं चाहते थे। तो इस हिसाब से ये टाइमलाइन इन्होंने जो स्ट्रिक्टली टाइमलाइन जो है यहाँ पे बांध के बहुत अच्छा काम किया है। इस टाइमलाइन में जो है सारा कुछ काम करना होगा, सारे कुछ काम ऑनलाइन होंगे, तो आप अपना फॉर्म वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन आपका फॉर्म जो है किस स्टेज पर चल रहा है। तो दोस्तों पाँच साल की जो बाउंडेशन है वो इन लोगों के लिए नहीं है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। एक तो जो है आपसी अदला बदली यानी कि mutual transfer में आपके पाँच साल की बाउंडेशन नहीं है, स्पाउस बेस पे पाँच साल की बाउंडेशन नहीं है। कर्मचारी जिनके दिव्यांग बच्चे हैं, जिसका डिसेबल अगर चाइल्ड है किसी के तो उसकी केयर के लिए वो अगर ट्रांसफर लेना चाह रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और शारीरिक रूप से दिव्यांग विकलांग जो खुद जो है यहाँ पे विकलांग है वो भी स्पेशल केस में यहाँ पे ट्रांसफर ले सकता है, उसके लिए पाँच साल की बाउंडेशन नहीं है। और एक और केस है जिसमें कि कोई विडो है, मान लेते हैं कि कोई अपने हस्बैंड की जगह जॉब लगती है तो वो भी जो है यहाँ पे ट्रांसफर ले सकती है। तो ये सारी कुछ जो प्रोसेस है, बाकी और लोगों के लिए पाँच साल की बाध्यता रहने वाली है। ये सारा कुछ लेटर का समराइज था। I hope जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you.